हेलो एवरीवन, पिछले वाले लेक्चर में हम लोगों ने एक वुड वर्क पे क्वेश्चन किया था जिसमें कि एक मिस्टेक हो गई है। सबसे पहले आप उसे मिस्टेक को सुधार लीजिए। वो मिस्टेक क्या था कि ये जो आपका जो फाउंडेशन जो बॉटम वाला पार्ट था, बॉटम वाला पार्ट में आप देखे होंगे कि यहाँ जो मैं लिया था ब्रिज जो लिया था और यहाँ से हाइट जो लिया था वो कितना था, ये भी 0.60 था और ये भी 0.60 था, लेकिन मैं यहाँ पे सिक्स सेवन लेके बना दिया हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है ना कि आपको ये सिक्स जीरो कर देना है। सिक्स जीरो कीजिएगा तो तब इसका अगर जब क्वांटिटी निकालेंगे तो वो कितना आएगा वो देखते हैं। Two point eight zero into zero point six into two अगर जब कर दें तो वो कितना हो जाएगा, zero point six into zero point six. ये वैल्यू अगर जब हम निकालें तो ये वैल्यू आएगी one point zero zero eight. ये पहले ऐसा था one point one two five निकाल दिए थी, ये वैल्यू काट दीजिएगा, one point zero zero eight हो जाएगा। फिर उसके बाद ये वैल्यू आपको सही है, इधर हम लोग कुछ छेड़खानी नहीं किए थे, ये वाली वैल्यू फिर आपको बदल जाएगी, ये वाली वैल्यू टोटल क्वांटिटी जो है वो वैल्यू आपको बदल जाएगा, तो वो हो जाएगा one point zero zero eight plus में two point zero two five minus में zero point seven five six. अगर जब लेके चलें तो ये हो जाएगा two point two seven seven, या आप बोल सकते हैं टू पॉइंट टू एट, ये इधर कुछ नहीं था, ठीक, two point two eight metre cube. आप ना यहाँ पे ना राउंड फिगर भी कर सकते हैं, आप एट है तो यहाँ zero zero point zero zero one कर सकते हैं, फाइव है ओड, ओड नंबर है और इधर इवन है तो आप क्या कर सकते हैं, एक बढ़ा सकते हैं, टू पॉइंट जीरो थ्री लिख सकते हैं। ये सिक्स है, यहाँ पे फाइव है तो बढ़ जाएगा एक, यहाँ जीरो पॉइंट सेवन सेवन भी आप कर सकते हैं, तो वो आप पे डिपेंडेंट है, आप नहीं भी कीजिएगा तो कोई बात नहीं है, कीजिएगा भी तो कोई बात नहीं है। ये आपको लास्ट में आप ऐसा कर भी सकते हैं। वैसे कोई भी आदमी 2.277 को ये नहीं बोलेगा कि ये 2.28 नहीं है, है राउंड फिगर में उतना बोल सकते हैं। हम लोग का आज का जो क्वेश्चन है उसको हम लोग देखते हैं। मैं आपको बोला था कि सबहेड वाला क्वांटिटी लाऊंगा, उस पर मैं एक जो प्रॉब्लम कराने जा रहा हूँ। तो वो देखिए क्या है, हमें कह रहा है calculate the quantity, calculate quantity of earth work. Earth work क्या होता है? अर्थ वर्क जैसे एक्सकेवेशन हो गया, फाउंडेशन वगैरह बनाने के लिए क्या करते हैं हम लोग, एक्सकेवेशन करते हैं। तो एक्सकेवेशन है और Brick work निकालना है ऑफ द फॉलोइंग. मुझे दिया हुआ है डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, फाउंडेशन का डेप्थ दिया हुआ है और हाइट ऑफ सुपर स्ट्रक्चर 0.90 दिया हुआ, और मुझे मेरे पास एक ये प्लान दिया हुआ है, ये एक प्लान दिया हुआ है। तो अब मैं इसे बनाऊंगा तो वो अगर जब देखें तो वो कैसे है, सबसे पहले मैं इसको मिटा लेता हूँ, बस इसी पे हमारा वर्क आएगा। ये आपको सवाल मैं बताता हूँ, फिगर एक्चुअली में समझना जरूरी है। अगर आप फिगर समझ रहे हैं तो फिर ये सवाल में कुछ भी नहीं है। मैं इसे अगर इरेज करूं ये तो वन वन ही आएगा, क्यूबिक मीटर में ही आएगा। चलिए उसको रहने दीजिए। चलिए अब हमें क्या करना है, इस सवाल को समझना है। अब आपके पास देखिए ये एक स्ट्रक्चर है, ठीक ना, आपको ये प्लान दिया हुआ है। प्लान मीन्स, अब जैसे अगर जो इसका आप देखिएगा अपर से आप ऐसे आके देखो, या आप इस तरीके में आपको दिखा रहा हूं, आप देखोगे तो क्या होगा ना कि ये वाला चीज आपको दिखेगा सिर्फ ये। अगर जो यहाँ मैं लाइनिंग बना दूं, कुछ भी बना दूं, तो यहाँ क्या होगा, प्लान मुझे दिख जाएगा। और अगर जब मैं उस आपको टिल्ट करके हल्का सा दिखाऊं तो देखो आप ये कैसा दिखता है, ये थ्री डी फिगर है। लेकिन मुझे अगर प्लान दिखाना है तो बस ये प्लान मैं दिखा रहा हूँ, बस इस फिगर में वही किया गया है, आपको एक प्लान दिखाया गया है। आप एक पुलिया बना रहे हैं, छोटा सा पुलिया जैसा है, उसमें क्या कर रहे हैं ना कि आप इस तरीके से अगर जो इसको आप काटो, मैं काट ही लेता हूँ, वही आपको आपके लिए समझाने में सहूलियत भी हो जाएगी मुझे और आसान भी होगा। ए बी एक सेक्शन काट देता हूँ इस प्लान का। जब इस प्लान पे ए बी सेक्शन काटूंगा इस प्रकार से, ठीक, तो ये कट जाएगा यहाँ से और मुझे दिखेगा कुछ ऐसा। मैं जाके देखूंगा तो देखूंगा अरे इधर एक फाउंडेशन वर्क हुआ है और ऊपर में क्या है कि इधर सुपर स्ट्रक्चर बनाया गया है। तो अगर मैं इसको और भी आपको सही से दिखाऊं, प्लान काटने के बाद आप एक साइड गए और देखने लगे तो आपको कैसा दिखेगा, देखिए इस प्रकार से आपको दिखेगा। आप जाओ, अगर जब कोई पुल है, आप पुल को काट दो और काट के नीचे जाके देखो तो लगेगा ये फाउंडेशन हुआ था, उसके बाद ऊपर में ये सुपर स्ट्रक्चर बनाया गया और ये वाला जो है, जो रोड पे देखते होंगे ना उठा हुआ पार्ट रहता है, हल्का सा उभरा हुआ पार्ट जो ऊपर में रहता है, वो वाला पार्ट है। तो आप जब इसे काटोगे तो देखो ये कुछ इस प्रकार से आपको ये दिखेगा। ये वाला मान लीजिए आप ये ग्राउंड लेवल है, हम लोग ऐसे घास फूस जैसे जड़ वगैरह दिखा के दिखाते हैं ना कि ग्राउंड लेवल है। अब यहाँ पे भी वर्क हुआ है ग्राउंड लेवल पे भी। ग्राउंड लेवल पे जो वर्क हुआ है उसके बारे में मुझे कुछ दिया है क्या? नहीं दिया हुआ है। बस मुझे दिया हुआ है ये जो वर्क है उसका मुझे दिया हुआ है, ये लेंथ दिया हुआ है 1.60 लेंथ दिया हुआ है। मीन्स अगर जो ये प्लान ऐसा है, इसको इसे मैं काटा तो कुछ इस प्रकार का दिखेगा। तो मुझे क्या दिया हुआ है ना कि ये वाला वैल्यू लेंथ दी हुई है, मतलब ये वाला पार्ट मुझे दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है। ये तो मैं काटा हुआ पार्ट ना आपको दिखा रहा हूँ, टोटल लेंथ मुझे दिया हुआ है, दिया हुआ है। चलिए ब्रेथ देखते हैं, ब्रेथ भी मुझे दिया हुआ है। अब मुझे हाइट देखना है, तो हाइट तो दो केसेस में आएगा, एक earthwork के लिए और एक जो है फाउंडेशन वर्क के लिए और एक सुपर स्ट्रक्चर के लिए आएगा। तो हाइट के बारे में यहाँ पे देखते हैं। डेप्थ ऑफ फाउंडेशन मुझे दिया हुआ है, ये वाली वैल्यू 0.30 दिया हुआ है, और ये वाली वैल्यू मुझे यहाँ से लेके यहाँ तक का ये भी दिया हुआ है 0.90। तो कुछ सवाल में है कहाँ कुछ, लेंथ दिया हुआ है, ब्रेथ दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है, बस आपको यहाँ डिटेल ऑफ वर्क लिखना है। तो पहला अगर जब बात करें तो ये सब हेड टाइप का आएगा, सब हेड, सब हेड। तो वर्क डिटेल ऑफ वर्क में पहला है सब हेड में कौन सा, तो पहला अगर जब बात करें तो वो है earthwork. Earthwork किसके लिए हुआ होगा, फॉर एक्सकवेशन, एक्सकवेशन वर्क के लिए होगा, हुआ होगा। एक्सकवेशन के लिए हम लोग अगर देखें तो नंबर तो वन ही है, नंबर क्या है, नंबर तो वन ही है। अगर लेंथ की बात करें तो लेंथ कितना है देखिए इसका 1.60 है, मैं इसे रख देता हूँ 1.60 आपको लेंथ दिया हुआ है। और ब्रेथ देखिए, ब्रेथ ये वाला पार्ट आपको दिया हुआ है। अगर आप काट के देख रहे हैं इस प्रकार से तो आपको ये वाला पार्ट 0.20 नजर आ रहा है। और लेंथ जो है ओवरऑल इस प्रकार से अगर जो इसको बढ़ाएँगे इस प्रकार से, तो ये जो टोटल लेंथ दिया हुआ है 1.60 दिया हुआ है, तो 1.60। ब्रेथ अगर जो देखें तो ब्रेथ कितना है 0.20। हाइट कितना है इसका, अगर जो एक्सकवेशन के लिए फाउंडेशन के लिए तो यही वाला हाइट ना कंसीडर करेंगे। आप जमीन की खुदाई कहाँ पे कीजिएगा, जमीन के ऊपर तो नहीं ना कीजिएगा, जमीन के नीचे कीजिएगा। तो जमीन के नीचे कहाँ तक मुझे करना है, यहाँ तक करना है, तो 0.30, 0.30 हाइट तक आपने किया। अब क्वांटिटी निकाल लेंगे, ये तो सब हेड हो गया। अब एक दूसरा सब हेड होगा। अब एक बात बताइए, Brick work कह रहा है तो concrete brick work in cement mortar में अगर जब बात करें तो यहाँ भी ब्रिक लगा होगा, ऊपर भी ब्रिक लगा होगा, तो नीचे के लिए अलग ऊपर के लिए अलग अलग लगा होगा। तो उसको अगर जब देख लें तो सब हेड में वो पहले वाले के लिए अगर जो देखें फाउंडेशन के लिए brick work, brick work in cement mortar, cement mortar use करके आप ना कर रहे हैं, तो in cement mortar, in cement mortar in foundation, इन फाउंडेशन की बात करें तो ये भी कितना है, वन है। लेंथ तो आपको बता दिया, सबके लिए सेम ही हो जाएगा, 1.60 लेंथ हो गया। ब्रेथ भी क्या होगा, इसके लिए भी लेंथ और ब्रेथ क्या है, सेम है। लेंथ मतलब ये भी वर्क कहाँ तक किए, बहुत दूर तक किए ना, और इधर भी किए हैं, तो ये तो आप सेक्शन काट दिए हैं, तो ये वाला पार्ट भी कितना हो जाएगा, 0.20 हो जाएगा। लेंथ 1.60, ये ब्रेथ 0.20, और हाइट अगर जो देखें तो ये भी कितना है, 0.30। चलिए ये हो गया। एक और सब हेड देखते हैं, सब हेड में एक और आएगा, और वो क्या होगा, अब जो है brick work in cement mortar in super structure की अगर जब बात करें ऊपर में, तो वो क्या होगा, brick work, brick work in cement mortar. Mortar समझते हैं ना, मसाला, वो जो सीमेंट और बालू वगैरह का जो बनाते हैं, cement mortar in super structure. ईंटा जोड़ने के लिए भाई गिट्टी की जरूरत होती है क्या? नहीं होती है। आप ईंटा ना सीमेंट और बालू से ही जोड़िएगा। तो ये सीमेंट मोटार, ये भी कितना है आपको, सब हेड वन, इसमें भी नंबर ऑफ जो है आपको नंबर कितना है इसका सब हेड का, ये भी वन है। ये कितना हो गया, लेंथ 1.60 इसके लिए भी आएगा, ये सुपर स्ट्रक्चर के लिए भी ये बढ़ा रहे हैं तो 1.60। ब्रेथ कितना हो जाएगा 0.20, यही वाला ना 0.20, और हाइट की अगर जब बात करें तो वो कितना है 0.90। आप ना इसमें यहाँ पे टोटल मत कीजिएगा, टोटल क्वांटिटी आपसे नहीं मांगा है। आ, क्यों नहीं मांगा, देखिए आप टोटल क्वांटिटी कैसे लिखिएगा, आप वुड का निकालते थे तो बताते थे इसमें सब लकड़ियां लगेगा, होमोजीनियस था, लेकिन ये आप इसमें देखिए तो ये क्वांटिटी में होमोजीनियस है क्या, नहीं है ना। यहाँ पे देखिए एक्सकेवेशन मिट्टी वाला काम आप, आपको करना है, earthwork का आपको बोल रहा है लेंथ ब्रेथ हाइट, आपको earthwork कितना पड़ेगा, तो आप टोटल क्वांटिटी को मिला रहे हैं तो भाई पूछेगा ना आपसे एस्टिमेट में कि आपने earthwork क्या कराया है। ये brick work in cement, cement mortar में इन फाउंडेशन में, तो Brick work जो है हुआ है फाउंडेशन में, कुछ Brick work हुआ है ऊपर में, तो सबका अलग अलग ना हुआ वैल्यू, तो वो क्वांटिटी हम लोग निकाल लेते हैं। तो वो कितना आ जाएगा 1.60 इंटू 0.20 इंटू 0.30, ये वाले के लिए, ऊपर वाले के लिए। तो ये वाला कितना हो जाएगा आपको earthwork, ये वाला आ जाएगा आपको, ये वैल्यू हो जाएगा 0.096, और ये भी सेम है तो 0.096, और ये वाला वैल्यू अगर जब बोले तो ये कितना है लास्ट में ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो है तो वो वाला वैल्यू आपको कितना आ जाएगा? Zero point two eight eight. बस और कुछ नहीं है, ये सारे वैल्यू मीटर क्यूब में आएँगे। ये क्या होगा? ये ये सारे वैल्यू और यहाँ पे ना, ये, यहाँ पे जो है आप जो है यहाँ पे इस प्रकार से लिख सकते हैं। जैसे ये फॉर एक्सकवेशन लिखे ना तो टोटल क्वांटिटी यहाँ पे, ये वाले पार्ट के लिए, ऊपर वाले पार्ट के लिए मैं बोल रहा हूँ, नीचे वाले पार्ट के लिए नहीं। उसी प्रकार से नीचे वाले के लिए होगा मतलब ये ऊपर में ही है, टोटल क्या क्वांटिटी क्यू लिख देता हूँ डायरेक्ट आप क्वांटिटी लिखना लेकिन टोटल क्वांटिटी आपको क्या होगा, और ये क्यूमेक में क्यूमेक में आपको कितना आ जाएगा, zero point zero nine six. इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसके लिए भी आप वही कर सकते हैं, इसके लिए भी आप वही कर सकते हैं। टोटल टोटल क्वांटिटी ये लिखना ज़रूरी है, टोटल क्वांटिटी क्यूमेक में कितना आया इतना। बस आप ना ये वाला ये वाला चीज जो है आप इसी के लिए कर देना, बस ये उसी प्रकार से इसमें लिखेंगे टोटल वर्क टोटल क्वांटिटी, तो उसी क्यूमेक में तो ये वाला वैल्यू सजेस्ट कर देंगे, बस और कुछ नहीं है इसमें। तो यहाँ तक तो हमारा ये वाला लेक्चर खत्म हो गया। अब हम लोग शायद कंक्रीट मिक्स करेंगे या इस वाले फाउंडेशन वाले में अगर जो कोई एक और भी अच्छा सा स्ट्रक्चर होगा कोई, मैं देखूँगा वो अगर जो कराना होगा तो वो कराएँगे, नहीं तो कंक्रीट मिक्स जो है जो लिखते हैं ना एम ट्वेंटी फाइव वगैरह, उसको हम लोग पढ़ लेंगे। उसके बाद जो है आ, क्या होगा मेरा, उसके बाद आपको जो है शायद सीमेंट कितना लगने वाला है, सैंड कितना होगा, एग्रीगेट क्या यूज करेंगे, वो हम लोग एक दिया हुआ रहता है ना कि आपको रेशियो दिया हुआ है, तो उसमें से आपको निकालना होता है, जिसमें कि हम लोग ड्राई वॉल्यूम निकाल लेते हैं 52% शायद ऐड करके, तो वो सारा चीज़ जो है हम लोग आगे इस लेक्चर के बाद करेंगे। फिर बीबीएस करना है मुझे, तो इस लेक्चर में इतना ही। अगर जो आप और हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि आप अगर जो सब्सक्राइब वगैरह नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मुझे पता है लास्ट तक वीडियो बहुत कम कोई देखते हैं, लेकिन जो भी देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.